हेलो दोस्तों तो साल 2020 में कोरोना काल होने के बावजूद साल 2021 में काफ़ी सारी अच्छी हॉलीवुड मूवी रिलीज़ हुई थी। मूवीज जैसे कि Jungle Cruise, the Kingsman, No Time to Die, Black Widow, the Free Guy और सबसे बड़ी स्पाइडरमैन नो वे होम, जिसने कि बॉक्स ऑफिस पे 1.7 बिलियन से भी ज़्यादा की कमाई करी। लेकिन साल 2022 में भी बहुत ही बड़ी बड़ी मूवीज रिलीज़ होने वाली है, जो कि बॉक्स ऑफिस पे तो अच्छी कमाई करेगी और फैंस के बीच इन मूवीज़ की बहुत ही ज़्यादा हाइप बनी हुई है। तो आज की इस वीडियो में हम साल 2022 में आने वाली उन बड़ी मूवीज़ के बारे में बात करेंगे, उन बड़ी Hollywood Movies की जो कि बॉक्स ऑफिस पे बहुत अच्छी कमाई करेगी और इसमें से कई मूवीज़ तो ऐसी है जो बड़े ही आराम से वन बिलियन का आंकड़ा भी पार कर लेगी। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो हॉलीवुड मूवी रिलीज होगी उस मूवी का नाम है डेथ ऑन द नाइल। ये इससे पहले आई murder on the Orient Express का सेकंड पार्ट है और इस मूवी में हमें कई सारे एक्टर वापस से दिखने वाले जो कि हमें इससे पहले वाली मूवी में भी दिखेंगे। लेकिन इस मूवी का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि इस मूवी में इंडियन एक्टर अली फैजल भी आपको देखने को मिलेंगे और यहाँ तक कि वंडर वुमन का रोल प्ले करने वाली गैल गोडोट भी इस मूवी में है। ये मूवी आएगी ग्यारह फरवरी को और इसके बाद आएगी 18 तारीख को, यानी कि 18 फरवरी को अनचार्टेड। ये गेम पे बेस्ड मूवी है और ये मूवी का जॉनरा है एक्शन एडवेंचर, यानी कि जैसे कि आपने जुमानजी मूवी देखी है वैसी ये मूवी है। और इस मूवी में हमें टॉम हॉलैंड और मार्क विलबर्ग लीड रोल में देखने को मिलेंगे। इसके बाद आएगी चार तारीख को द बैटमैन मूवी. इस मूवी की हाइप बहुत ही ज़्यादा है। ये मूवी आ रही है चार मार्च को और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि बैटमैन करेक्टर ही ऐसा है कि उसकी मूवी आए और उसकी हाइप ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। ये मूवी वर्ल्ड्स ऑफ डीसी का पार्ट है और ये साल 2022 में आने वाली पहली वो मूवी है जिससे उम्मीद है कि ये मूवी बॉक्स ऑफिस पे वन बिलियन से ज़्यादा की कमाई कर सकती है, क्योंकि इस मूवी की हाइप बहुत ही ज़्यादा है। ये मूवी हिंदी में भी आएगी और इससे पहले वार्नर ब्रदर्स ने क्या किया था कि उनकी मूवी थिएटर के साथ साथ एच बी ओ मैक्स पे भी देखने को मिलती थी सेम डे पे, लेकिन अब ये रूल कैंसिल कर दिया गया है। यानी कि मेरे कहने का मतलब यह है कि अब जब बैटमैन मूवी रिलीज़ होगी तो उसके डेढ़ महीने बाद वो एच बी ओ मैक्स पे आएगी, यानी कि अगर आप बैटमैन मूवी देखना चाहते हैं तो आपको थिएटर में ही जाना पड़ेगा और इसीलिए हो सकता है कि ये मूवी बॉक्स ऑफिस पे वन बिलियन से भी ज़्यादा की कमाई करे। और दोस्तों इसके बाद रिलीज़ होगी लगभग दो साल से डिले हो रही सोनी की मूवी मॉर्बियस। इस मूवी को लगभग दो साल पहले अनाउंस किया गया था और उसके बाद से डिले पे डिले होते जा रही है, इसलिए ऑडियंस के बीच में इस मूवी की हाइप बहुत ज़्यादा कम हो गई है। लेकिन फिर भी ये मूवी रिलीज़ हो रही है एक अप्रैल को। ये मूवी सोनी के स्पाइडरमैन यूनिवर्स का एक पार्ट है, यानी कि ये डायरेक्ट वेनम से जाके कनेक्ट होगा। अब ये मूवी आ रही है एक अप्रैल को, आप देखना चाहे तो इस मूवी को भी देख सकते हैं। और इसके बाद आएगी आठ अप्रैल को सोनिक टू। इससे पहले सोनिक वन मूवी रिलीज हुई थी, सोनिक द हेजहॉग, जिसने कि बॉक्स ऑफिस पे बहुत अच्छी कमाई करी थी। तो अब इस मूवी का सेकंड पार्ट भी बनाया जा रहा है जिसमें कि कुछ नए कैरेक्टर्स को ऐड किया गया है और इस मूवी का ट्रेलर भी आ चुका है जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में। और उसके बाद आएगी पंद्रह अप्रैल को फैंटास्टिक बीस्ट सीरीज़ का third part secret of the Dumbledore. इससे पहले फैंटास्टिक बीस्ट वन आई थी जिसने कि बॉक्स ऑफिस पे बहुत ज़्यादा कमाई करी, फिर fantastic beast two movie box office पे उतनी ज़्यादा नहीं चल पाई और अब इसका थर्ड पार्ट भी लाया जा रहा है। और इस मूवी के थर्ड पार्ट के बारे में सबसे अलग बात यह है कि इस बार ग्रिंडलवाल्ड का रोल जॉनी डेप प्ले नहीं कर रहे, उनको रिप्लेस कर दिया गया है और अब इस बार ग्रिंडलवाल्ड का रोल प्ले करेंगे मैड मिकलसन।
ऐसा इसलिए किया गया था क्योंकि जॉनी डेप को लेकर बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी हो गई थी और ये फिल्म आ रही है 15 अप्रैल को इंडिया में। तो दोस्तों इसके बाद आएगी इस साल मार्वल की पहली movie Doctor Strange two the Multiverse of Madness. इस मूवी की पहले ही बहुत ज़्यादा हाइप बन चुकी है क्योंकि पहली बात तो ये मार्वल की मूवी है, दूसरी बात ये कि इस मूवी का एक ट्रेलर आया था जिसमें हमें ईविल डॉक्टर स्ट्रेंज भी देखने को मिला, तीसरी बात ये कि इसमें हमें दिखेगी वांडा, और चौथी बात यह कि इसी मूवी से एमसीयू में मल्टीवर्स का दरवाज़ा खुलेगा। और बहुत सारे रूमर्स निकल के आ रहे हैं कि इस मूवी में हमें बहुत सारे कैरेक्टर देखने को मिलेंगे, यानी कि X-Men, Fantastic Four, Deadpool से लेकर वो तीनों के तीनों स्पाइडरमैन भी हमें इस फिल्म में देखने को मिलेंगे। और एक बहुत ही बड़ी चीज़ अनाउंस की गई इस मूवी को लेकर कि इस मूवी में हमें टॉम क्रूज का Iron Man भी देखने को मिलेगा। तो ये न्यूज़ सुन के इस मूवी को लेकर हाइप बहुत ही ज़्यादा बन जाती है। ये मूवी आ रही छः मई को, और अगर टॉम क्रूज की बात हुई है तो जो अगली मूवी इसके बाद आएगी वो भी टॉम क्रूज की है। ये मूवी आएगी 27 मई को। इस मूवी का नाम है टॉप गन मैवरिक। यूं तो इस मूवी का ट्रेलर भी काफ़ी टाइम पहले ही आ गया था, लेकिन कोरोना के चक्कर में ये मूवी भी डिले होती रही। ये मूवी नाइन्टीज़ में आई टॉम क्रूज की superhit blockbuster movie Top Gun का सेकंड पार्ट है टॉप गन मैवरिक, और ये मूवी आ रही है 27 मई को। इसके बाद आएगी 10 जून को much awaited movie Jurassic World 3 Dominion. तो जैसे कि हमने जुरासिक वर्ल्ड 1 मूवी देखी थी जो कि 2015 में आई थी और एक बहुत ही अच्छी मूवी थी जिसने बॉक्स ऑफिस पे 1.6 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा की कमाई करी। और उसके बाद इसका सेकंड पार्ट बना था जिसका नाम था जुरासिक वर्ल्ड फॉलन किंगडम, जिसने कि ऑडियंस को बुरी तरीके से डिसअपॉइंट किया था, लेकिन फिर भी ये मूवी बॉक्स ऑफिस पे 1 बिलियन से ज़्यादा की कमाई करने में सक्सेसफुल रही। तो यही देखते हुए 2015 वाली मूवी के डायरेक्टर कॉलिन ट्रेवरो को इस मूवी के थर्ड पार्ट के लिए भी बुलाया गया और जुरासिक वर्ल्ड डोमिनियन को वही बना रहे हैं। और ये भी एक ऐसी मूवी है जो कि इस साल बॉक्स ऑफिस पे बड़े ही आराम से 1 बिलियन से ज़्यादा की कमाई कर सकती है। इस मूवी की हाइप भी बहुत ज़्यादा है ऑडियंस के बीच। और दोस्तों इसके बाद आएगी मार्वल की दूसरी movie Thor Love and Thunder. ये मूवी आएगी 8 जुलाई को। इस मूवी के लिए भी लोगों के बीच एक्साइटमेंट बहुत ही ज़्यादा है क्योंकि इसमें हमें थॉर के साथ साथ गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी भी देखने को मिलेंगे। इस मूवी को डायरेक्ट करे टाइका वाइटिटी, जिन्होंने इससे पहले थॉर रैग्नारोक मूवी भी बनाई थी जो कि एक बहुत ही अच्छी मूवी थी। इस मूवी की स्टोरी बेस होगी थॉर की अनवर्दी कॉमिक स्टोरी लाइन पे। और उससे भी बड़ी बात यह है कि इस मूवी में विलन का रोल प्ले कर रहे हैं क्रिश्चियन बेल। क्रिश्चियन बेल इससे पहले बैटमैन का रोल प्ले करने के लिए जाने जाते हैं और यही बात हमें इस मूवी के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड करती है। ये मूवी आ रही है 8 जुलाई को। और इसके बाद आएगी 29 जुलाई को ब्लैक एडम मूवी। जैसे कि दोस्तों हमने टीजर ही देख लिया था इस मूवी का जो कि अभी रिलीज़ हो चुका है, आप चाहे तो जाके देख सकते हैं, जिसमें कि हमें परफेक्टली दिखता है कि ब्लैक एडम के रोल में ड्वेन जॉनसन कितने ज़्यादा सूट करते हैं। और ये मूवी 29 तारीख को आने वाली है। इस मूवी की हाइप भी ऑडियंस के बीच में बहुत ही ज़्यादा है। और दोस्तों इसके बाद आएगी नाइफ्स आउट 2। इससे पहले जब नाइफ्स आउट मूवी आई थी 2019 में तो उसने बॉक्स ऑफिस पे बहुत अच्छी कमाई करी थी और उससे भी बड़ी बात यह कि वो मूवी क्रिटिक्स को बहुत ही ज़्यादा पसंद आई थी। तो उसी को देखते हुए इसका सेकंड पार्ट भी बनाया जा रहा है। और न्यूज़ ये निकल के आई थी कि इस मूवी के सेकंड और थर्ड पार्ट को नेटफ्लिक्स ने 400 मिलियन डॉलर देके खरीद लिया है। तो हो सकता है कि ये मूवी नेटफ्लिक्स पे ही रिलीज़ होगी।
और दोस्तों, इसके बाद सात अक्टूबर को रिलीज होगी ब्लेड मूवी। ये मूवी मार्वल की तीसरी मूवी होने वाली है। इस मूवी के बारे में अभी तक कुछ ज़्यादा तो अनाउंस नहीं किया गया है, बस यही अनाउंस किया गया है कि ब्लेड का रोल प्ले करने वाले मार्शल अली। इस मूवी का अभी तक कोई ऑफिशियल पोस्टर भी नहीं आया है। तो देखते हैं सात तारीख को जब ये मूवी रिलीज़ होगी तो ये मूवी कैसी होती है। और दोस्तों, इसके बाद आएगी डीसी की इस साल की सबसे बड़ी मूवी द फ्लैश पॉइंट. ये मूवी आएगी चार नवंबर को और हम सभी जानते हैं कि डीसी के यूनिवर्स में फ्लैश पॉइंट एक कितनी इंपॉर्टेंट स्टोरी लाइन है। और ये मूवी बहुत ज़्यादा स्पेशल इसलिए भी हो जाती है क्योंकि डीसी इस मूवी के थ्रू खुद को रिबूट करने वाला है। इस मूवी में हमें तीन अलग अलग बैटमैन देखने को मिलेंगे, जो कि है बेन एफ्लिक का बैटमैन, माइकल कीटन का बैटमैन और रॉबर्ट पैटिंसन का बैटमैन। और इस मूवी में हमें सुपर गर्ल भी देखने को मिलेगी, जो कि इसके सेट पोस्टर से ही पता चल ही जाता है। और ये मूवी बहुत ही ज़्यादा बड़ी होने वाली है क्योंकि इस मूवी में बहुत सारे करेक्टर देखने को मिलने वाले हैं। ऊपर से इस मूवी के थ्रू डीसी खुद को रिबूट कर रहा है। और दोस्तों, इसके बाद आएगी 11 नवंबर को ब्लैक पैंथर वकांडा फॉरएवर। ये मूवी ब्लैक पैंथर का सेकंड पार्ट होने वाला है और जैसे कि हम सभी जानते हैं कि ब्लैक पैंथर का रोल प्ले करने वाले एक्टर चैडविक बोसमैन की डेथ हो चुकी है, लेकिन फिर भी मार्वल ने इस मूवी का सेकंड पार्ट अनाउंस किया और अभी तक कोई भी अपडेट निकल के नहीं आए कि इस मूवी में ब्लैक पैंथर का रोल कौन प्ले करने वाला है। ये मूवी आएगी 11 नवंबर को और इस मूवी के बारे में और कोई भी अपडेट अभी तक निकल के नहीं आई है। और दोस्तों, इसके बाद इस साल का सबसे बड़ा क्लैश होने वाला है, जो कि होगा 16 दिसंबर को दो मूवी के बीच, एक है अवतार और दूसरी है एक्वामैन 2। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि अवतार एक कितनी बड़ी मूवी है और इस मूवी का सेकंड पार्ट आ रहा है इस साल, जो कि ऑफिशियली कंफर्म कर दिया गया है कि ये मूवी 16 तारीख को ही रिलीज़ होगी और 16 तारीख को एक्वामैन का सेकंड पार्ट भी आ रहा है। हम सभी जानते हैं कि अवतार वन मूवी इस दुनिया की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी है और अब इस मूवी का सेकंड पार्ट भी आ रहा है, तो मुझे लगता नहीं कि एक्वामैन इस मूवी के सेकंड पार्ट से पंगा लेगा और मुझे लगता है कि एक्वामैन मूवी प्रीपॉन्ड हो जाएगी क्योंकि एक्वामैन के पहले कोई भी बड़ी मूवी रिलीज़ नहीं हो रही है उस टाइम पीरियड में, तो शायद एक्वामैन को एक या दो हफ्ते पहले ही रिलीज़ कर दिया जाए और अवतार टू से कोई भी पंगा लेने के बारे में पहले तो सौ बार सोचेगा, क्योंकि इस मूवी के डायरेक्टर है जेम्स कैमरॉन, जिन्होंने की अवतार वन और टाइटेनिक भी बनाई थी और अवतार करंटली दुनिया की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी है, तो इस मूवी के सेकंड पार्ट को देखने लोग तो ज़रूर ही जाएंगे। तो हो सकता है कि अवतार इस साल की एक ऐसी मूवी बने जो कि बॉक्स ऑफिस पे दो बिलियन से भी ज़्यादा की कमाई कर जाए। तो दोस्तों 2022 मूवी लवर्स के लिए एक बहुत ही अच्छा ईयर होने वाला है, जहाँ पे कई फिल्में तो ऐसी रिलीज़ हो रही है जो कि बॉक्स ऑफिस पे एक बिलियन डॉलर से ज़्यादा तो कमाई कर ही लेगी, जैसे कि Doctor Strange two, Jurassic World Dominion, Thor Love and Thunder, the Flashpoint, Avatar two और बैटमैन। और अब बस इस वीडियो में इतना ही। अब अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। Thanks for watching this video. मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।